अब हम बात करेंगे food for people in the cities. तो अब जो है हम शहरों में रहने वालों के लिए जो भोजन था उसके बारे में बात करेंगे। तो लोग जो हैं वो शहरों के अलावा गांवों में भी रहते थे। वे जो है अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। फार्मर्स और हर्डर्स जो है यही सप्लाई करते थे foods to craft person, scribes और रूलर्स को, जो कि शहरों में रहते थे। प्लांट्स के रिमेन्स से पता चलता है कि हड़प्पन्स के लोग wheat, barley, pulses, peas, rice, sesame, linseed और मस्टर्ड को जो है उगाते थे। मतलब कि गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों को उगाते थे। अब जो है एक नई टूल प्लग का यूज जो है अर्थ को खोदने के लिए किया जाता था ताकि जोताई हो सके और सीड्स को लगा सके। हड़प्पा काल के जो हल है वो तो नहीं बच पाए हैं क्योंकि वे प्रायः जो है लकड़ी से बनाए जाते थे, लेकिन प्लग मतलब कि हल के आकार के जो खिलौने हैं वो तो मिले हैं, जिससे हमें आइडिया लगता है। चूंकि यह रीजन जो है हेवी रेनफॉल रिसीव नहीं करता था, इसलिए कुछ फॉर्म के इरिगेशन जो है जरूर यूज किए जाते होंगे। इसका मतलब यह है कि वाटर जो है जरूर स्टोर किया जाता होगा और सप्लाई किया जाता होगा फील्ड पर, जहां पर प्लांट को ग्रो करते होंगे। अगर जानवरों की बात करें तो हड़प्पन्स जो है वो कैटल, सीप, गोट और बफेलो को पालते थे। मतलब गाय, भैंस, भेड़ और बकरियों को पालते थे। बस्तियों के आसपास जो है वाटर और पैस्चर जो है होते थे, लेकिन ड्राई मंथ में जो है एनिमल्स के झुंड को चारा पानी की तलाश में दूर-दूर तक ले जाया जाता था। वे जो है बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियां पकड़ते थे और हिरन जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। तो ये तो हमने उनके भोजन के साधन देखे।